असफल लोग तब रुकते हैं जब वो थक जाते हैं, जबकि सफल लोग तब रुकते हैं जब वो जीत जाते हैं। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVR Study में। उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे, आपकी सेहत बढ़िया होगी, लेकिन तकलीफ इस बात की है कि आपको मैथ नहीं आती है ना। तो बिल्कुल इस तकलीफ को मैं बिल्कुल अपनी तकलीफ मान रहा हूं और हमारी कोशिश ही नहीं, भरपूर रिजल्ट भी आप देख रहे हैं कि अगर आपको मैथ नहीं आती है, PVR Study के साथ जुड़ गए तो आप आज से मान लीजिए कि आपको मैथ आती है। जो आपने मान लिया वो हो गया। अपने आप को अब मैथ में कभी कमजोर नहीं समझना। आज की इस पूरी क्लास में हम 11 प्रकार के विभिन्न भाग के बारे में बात करेंगे, division and terminating and non terminating, decimal expansion भी इसी में आता है, ठीक है। दो प्रकार का होता है, एक टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग तो अलग चीज हो गया, एक इसमें रिपीटिंग या नॉन रिपीटिंग भी होता है। मैं आपको इसको भाग के उद्देश्य से बताऊंगा, छोटी बड़ी भाग हर प्रकार के, ठीक है। सेशन को पूरा एंड तक देखना, बिल्कुल बीच में कहीं छोड़ के जाने का नहीं किसी को। ओके, आगे बढ़े, चलो आ जाओ फटाफट। सबसे पहले टाइप वन की भाग क्या होगी, चाहो तो आप हेडिंग लिख लो। पहली प्रकार में क्या है भैया, मैंने कई कंटेंट नोट करके रखा है। जब एक बार में पूरा पूरा भाग चला जाए और शेषफल शून्य आए। सुना आपने, जब एक बार में पूरा पूरा भाग चला जाए और शेषफल शून्य आए। चलिए, जैसे एग्जाम्पल मान लेते हैं, हमें बिल्कुल जीरो से सिखाना है तो आठ में अगर हम दो का भाग करेंगे तो क्या होगा, दो चौका आठ ना, टू फोर जा एट। इसमें पूरा पूरा भाग चला जा रहा है एक बार में और रिमाइंडर जीरो आ रहा है, है ना। जिससे भाग करते हैं इसको भाजक बोलते हैं हिंदी में, इंग्लिश में इसको डिवाइजर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डिवाइजर बोलते हैं। जिसमें भाग जाता है मेरे भाई इसको भाज्य बोलते हैं, इंग्लिश में इसको डिविडेंड बोलते हैं। ऊपर जो जाता है इसको भागफल बोलते हैं, इंग्लिश में इसको क्वोशिएंट बोलते हैं। नीचे जो बचता है इसको शेषफल बोलते हैं, इंग्लिश में इसको रिमाइंडर बोलते हैं। ठीक है, लिख लोगे ना सभी, डिविडेंड एंड क्वोशिएंट। ओके, चलो इसको नोट कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। जल्दी लिख लीजिए, मैं हट गया हूं सामने से, जल्दी नोट करिए इसको फटाफट। अब इस तरह के और भी ढेरों एग्जाम्पल देखेंगे जिससे कि आपका बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके, ठीक है। जैसे 17 से हमें भाग करना है 85 में, 17 से 85 में भाग कितनी बार जाएगा आप मुझे जल्दी से बताओ। चलो कोशिश करो कितनी बार जाएगा, एनीवन? मैं बता देता हूं, चलो देखो, देखो और समझो। आइए, कितनी बार जाएगा? 17 का भाग मैंने पूछा कि भैया 85 में कितनी बार जाएगा, ये आपको टेबल आना चाहिए। पता है 17 फाइव जा एट्टी फाइव होता है, सत्रह पचे पचासी, घटाओगे जीरो आएगा। अपने मन में सोचो कि इसमें जो डिविडेंट है वो कितना है, डिवाइजर कितना है, क्वोशिएंट कितना है, फट से बताओ। कुछ समझ में आ रहा है? ये फर्स्ट टाइप का भाग है जिसमें पूरा पूरा भाग चला जाता है और शेषफल जीरो आता है, रिमाइंडर शून्य आता है। इस तरह के और भी बहुत सारे डिवी, डिवाइजर हो सकते हैं। मतलब ये देखो, इनको करके बताओ मुझे कितनी बार जाएगा। इनको करके आप लोग देखो कितनी बार जाएगा। ये फर्स्ट टाइप हो गया, ठीक है। सेकेंड टाइप में हम लोग आगे बढ़ते हैं। अभी हम आपको हर एक अलग अलग टाइप के भाग बता रहे हैं, जिन्हें डिवीजन बोलते हैं, मतलब इंग्लिश में। आपको अगर ये आ रहा है तब भी पूरा देखना है, क्योंकि बीच में कुछ ऐसे भी चीजें मिलेंगी जो आपको नहीं आता है, तो बीच में वीडियो स्किप नहीं करना है। नेक्स्ट टाइप, अभी आपको बहुत छोटा छोटा लग रहा होगा, लेकिन अभी इसमें बहुत कुछ नया मिलेगा। अगला टाइप वो है मेरे साथियों, जब शेषफल आता है, मतलब भाग तो जाती है पूरा पूरा, लेकिन रिमाइंडर बचता है। जैसे 11 का भाग करिए 56 में, तो कितनी बार जाएगा। एक और जानकारी, इस चीज को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी, इसका भी मतलब वही होता है। इस चीज को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, इसका भी मतलब यही होता है, ठीक है। इसके अनु, इसको अनुपात के रूप में बोलते हैं, इसको भाग का चिन्ह लगा के लिखा गया है और ये भाग दिया जा रहा है लॉन्ग division method, ठीक है। तो इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, ग्यारह पचे पचपन, सबट्रैक्ट किया तो वन आ गया, ठीक है। ये वो भाग है जिसमें पूरा पूरा भाग चला जाता है लेकिन फिर भी शेषफल बचता है। आप इसे लिख सकते हैं दूसरे टाइप के प्रकार में, आगे लिख लो, जब एक बार संख्या में भाग चला जाए, पूर्णतः भाग चला, मतलब पूर्णतः नहीं लिखोगे, भाग चला जाए लेकिन फिर भी शेषफल बचे, ठीक है। जैसे 14 का भाग आपको करना है 74 में, चलो बताओ फटाफट बताओ इसमें कितना शेषफल आएगा। सी नंबर में बताओ अगर इसमें ऐसे भाग किया। डी नंबर बताओ अगर 80 में भाग किया उन्नीस से, अभी अभी मैं बता चुका हूं कि इन सब का मतलब यही है, सभी कर लेंगे ना, बहुत आसान है। थर्ड टाइप अभी आपको इजी बताऊंगा क्योंकि आपका इसमें दिल लगना चाहिए, थोड़ा थोड़ा प्यार होना चाहिए ना इससे, नहीं तो ऐसे मजा नहीं आएगी। तीसरा टाइप देखिए, इसमें पूरा पूरा भाग जाएगा क्या? हाँ, इसमें जीरो शेषफल आएगा, लेकिन भाग एक बार नहीं, एक से अधिक बार जाएगा पूरा पूरा। ठीक है, चलिए लिखते हैं। कोई डाउट किसी को तो बता देना मुझे, टेंशन मत लेना, ठीक है? सब मस्त चल रहा ना एकदम? ओके चल भाई, एट टू जा सिक्सटीन, वन, ये घटाने पर आया, ऊपर से सिक्स उतार लिया, फिर एट टू जा सिक्सटीन, जीरो आया शेषफल, भाग पूरा पूरा चला गया ना। इस तरह से अगर 612 में 18 का भाग करेंगे तब भी ऐसे होगा, समझते चलना। 18 का भाग इकसठ में पड़ना है, कितना बार जाएगा? तीन बार जाएगा, पहले अठारह तिहाई चौवन। देखो ये नंबर ऊपर भी लिख सकते हैं, यहां भी लिख सकते हैं, यहां जगह कम है इसलिए ऊपर लिखा है, यहां पर ऊपर जगह भी थी, बगल में थी इसलिए बगल लिखा था। इसको घटाओगे एक में से तो चार घटेगा नहीं, इधर से उधार जाएगा, ग्यारह में से चार गया सात। वैसे भी आप जानते हो 54 में सेवन ऐड करते हैं 61 होता है, है ना। ऊपर से टू उतार लीजिए और अठारह चौक बहत्तर होता है, सबको पता है, यानी एटीन फोर जा सेवेंटी टू। किसी को कोई डाउट्स? नो डाउट ना? आगे बढ़े, चलो इस तरीके के और भी आप लिख लीजिए। जैसे अगर मैं देता हूं, आप इधर समझिए, नाइन से टू एट एट को भाग करके मुझे बताओ। चलो टू एट एट को भाग करो नाइन से, कितना भागफल आएगा बताओ, कोएफिशिएंट कितना आएगा जल्दी करके बताओ। सभी कर लोगे ना पक्का, एकदम ईमानदारी से? अगर आप इसे YouTube पर डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं। एप्लीकेशन में देख रहे हैं तो आप नोट्स बनाएं और उसे हमें सेंड करें, ठीक है। चलिए स्पेशली मैं ही चेक करता हूं जो बच्चे सब्सक्रिप्शन लिए हैं, और अगर इसे YouTube पे डेमो के रूप में देख रहे हैं तो फिर कमेंट करें, क्योंकि डेमो कुछ वीडियो मिल जाता है आप लोगों को। अगला, अगर सिक्स से भाग करना है फाइव थ्री फोर को, इसको करके मुझे आपको भागफल बताना है, ठीक है, बताना। साथ ही मेरे अब हम देखने चल रहे हैं चौथे प्रकार का भाग। पहला प्रकार आपने देखा जिसमें पूरा पूरा भाग चला जाता है और एक ही बार में जीरो शेषफल आ जाता है। दूसरा प्रकार आपने देखा जिसमें भाग तो चला जाता है लेकिन शेषफल बच जाता है। तीसरा प्रकार आपने देखा जिसमें एक से अधिक बार भाग जाता है लेकिन फिर भी शेषफल नहीं आता है। चौथा प्रकार आप देखेंगे जिसमें दो बार भी भाग जाएगा फिर भी शेषफल आएगा।
हम्म? बहुत ही छोटी छोटी मैं बातें इसलिए बता रहा हूं कि जिससे आपको अच्छे से मैथमेटिक्स आने लगे। इसमें जैसे 12 का भाग 745 में, 745 में भाग करना है 12 से, ये आपका चौथे प्रकार के भाग में है। मुझे आप में से कोई भी इसका शेषफल बताएगा क्या? एक अच्छी बात है, ये कैलकुलेटर में नहीं होगा उतना आसानी से। चलो मैं बताता हूं, डोंट वरी। आओ देखो, चलो भाई आ जाओ, देखो देखो, ट्वेल्व का भाग करना है किसमें, सेवन फोर फाइव में। ओके, कितनी बार जाएगा देखो, बारह छंग बहत्तर, छह बार जाएगा। घटाओगे कितना आएगा, दो, पक्का। ऊपर से पांच उतार लो। अब बारह दूना चौबीस, सब्ट्रैक्ट करोगे वन आएगा, यानी भागफल भी आ गया और शेषफल भी आ गया। किसी को कोई डाउट नहीं। आ, इस तरीके का अगर 16 से 8 7 9 में भाग करो, चल भैया इसको करके मुझे आप लोग भागफल बता सकते हो। देखो आसान है, आसान है, बहुत आसान है। देखो कैसे बता रहा हूं, समझो। सिस्टम मुझे लग रहा है कुछ लैग कर रहा था थोड़ा बहुत। आइए देखते हैं। एटीन नहीं सिक्सटीन, सोलह का भाग सतासी में करना है। पहाड़ा आपको नहीं आता तो आप मुझसे संपर्क करना, पहाड़ा की मैं ट्रिक बता दूंगा, ठीक है। पहाड़ा जितना ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना याद हो जाता है। तो सोलह पंचे अस्सी ना, गुणा करके देख लो, पाँच छंग तीस, हाफिल तीन, पाँच एकम पाँच तीन आठ, इसमें से घटाओगे सात आएगा, सेवन, ठीक है। ऊपर से क्या करोगे आप, यहाँ पे नाइन उतार लो, नाइन उतार लोगे आप कितनी बार जाएगा, गुणा कर लो, सिंपल सा बात है। सोलह पंचे अस्सी तो जाएगा नहीं, अब सोलह चौका चौसठ, घटाओगे इसमें से तो पांच आएगा, इसमें से घटेगा तो एक आएगा, यानी यहां पर क्या हुआ, पंद्रह शेषफल आ गया। क्यों, कोई डाउट्स किसी को नहीं? लिख लो जल्दी से। ये आपका हो गया चौथे प्रकार का भाग। इसमें कुछ होमवर्क ले लो, जैसे तेरह का चार सौ चार में भाग करना और फिर मुझे बताना, ठीक है, डन। और आगे अगला एक और ले लो, पंद्रह का नौ सौ छियालीस में करना, ठीक है। पंद्रह का भाग करना नौ चार छह में। चलो जल्दी लिखो इसे फटाफट। ये हो गया आपका चार प्रकार के भाग। अभी बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है, जाना नहीं कहीं, बने रहना हमारे साथ।